नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Nai Umang में। तो अभी हाल ही में एक नोटिफिकेशन जारी हुआ है राजस्थान में भर्ती के लिए। वो notification Rajasthan forest guard recruitment 2020 के लिए आपका जारी हुआ है। यानी अभी हाल ही में राजस्थान में वनपाल और वनरक्षक की भर्तियों के लिए एक आधिकारिक अधिसूचना वो जारी की गई है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि Rajasthan Forest Guard का आपका Syllabus क्या है, इसका Exam Pattern क्या है, इसकी Salary क्या है, इसका Syllabus क्या है, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट बनी हुई है वो सभी बातें इस वीडियो के माध्यम से हम क्लियर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की जानकारी को। तो आज की जानकारी किस चीज़ के बारे में अभी RSMSSB Forest Guard भर्ती 2020 नोटिफिकेशन के बारे में। राजस्थान अधीनस्थ और मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड यानी RSMSSB ने rajasthan vanpal एवं वनरक्षक फॉरेस्ट गार्ड एंड फॉरेस्टर की क्या भर्ती के लिए एक अधिसूचना जारी की है। इस अधिसूचना के अनुसार RSMSSB ने वनपाल एवं वनरक्षक फॉरेस्ट गार्ड एंड फॉरेस्टर के लिए 1128 पदों पर आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य और इच्छुक उम्मीदवार 8 दिसंबर 2020 से 7 जनवरी 2021 तक आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से RSMSSB में RSMSSB forest guard recruitment 2020 के लिए आवेदन कर सकते हैं। यहाँ हम RSMSSB forester and forest guard 2020 online form 2020 के अन्य विवरण जैसे कि इसकी आयु सीमा क्या है, शैक्षणिक योग्यता क्या होगी, Selection Process क्या होगा, एप्लीकेशन फीस क्या होगी और इसके लिए आवेदन कैसे करना है जैसी बातें वो आपको नीचे बताई जाएगी। तो सबसे पहले बात करते हैं Vacancy डिटेल के बारे में। तो Vacancy डिटेल के बारे में अगर बात करें तो फॉरेस्ट गार्ड की है जो Vacancy कितनी है, 1041 पोस्ट है। फॉरेस्टर की आपकी 87 पोस्ट है। टोटल आपकी 1128 पोस्ट है क्या इस Vacancy के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। तो चलिए बात करते हैं Eligibility Criteria के बारे में, यानी जो राजस्थान में वनपाल एवं वनरक्षक की भर्ती है इसके लिए आपकी शैक्षणिक योग्यता क्या होनी चाहिए। तो वनपाल के लिए सीनियर सेकेंडरी यानी 12वीं पास होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से, और वन रक्षक के लिए मान्यता प्राप्त बोर्ड से 10वीं क्लास है वो पास होनी चाहिए। अब बात करते हैं आयु सीमा के बारे में। तो आयु सीमा के बारे में अगर बात करें तो फॉरेस्ट गार्ड के लिए 18 से 24 ईयर है वो आपकी आयु हो सकती है। फॉरेस्टर के लिए 18 से 40 वर्ष आपकी मैक्सिमम आयु वो हो सकती है। इसके अलावा आपको आयु में छूट भी दी जाएगी। चलिए बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट के बारे में, यानी जो राजस्थान में वन रक्षक एवं वनपाल की जो भर्ती निकली है इसके लिए इम्पोर्टेंट डेट क्या क्या है। तो आपकी एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहे हैं, फॉर्म कब से भरने स्टार्ट होंगे? आठ दिसंबर से। लास्ट डेट आपकी क्या होगी? सात जनवरी। Exam Date आपकी क्या है, यानी अगर बात करें Rajasthan Forest Guard की आपकी Exam Date के बारे में तो इक्कीस मार्च 2021 को आपका एग्जाम होगा। इसके एडमिट कार्ड आपके कब आएंगे? आपके एडमिट कार्ड है वो 15 मार्च से पहले पहले आपके एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिए जाएंगे। तो चलिए बात करते हैं एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में, यानी जो आपका Rajasthan Forest Guard की एप्लीकेशन फ़ीस है क्या होगी? जनरल ओबीसी जो कि क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं उनकी साढ़े चार सौ रुपये हैं। O B C O B C non creamy layer layer के अंतर्गत आते हैं उनकी साढ़े तीन सौ रुपये हैं। एस सी और एस टी की ढाई सौ रुपये हैं। तो ये आपकी फ़ीस हो गई। फीस का भुगतान आपको ऑनलाइन माध्यम से करना होगा। चलिए बात करते हैं Rajasthan Forest Guard का आपका Selection Process क्या होगा। सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा, फिर आपका physical standard and efficiency test होगा, फिर आपका इंटरव्यू होगा, मेडिकल एग्जाम होगा, यानी मेडिकल आपका होगा नॉर्मल, डॉक्यूमेंट एवं करेक्टर वेरिफिकेशन होगा। तो आपका जो रिटन टेस्ट होगा वो सौ नंबर का होगा। पीएसटी और पीटी आपके बीस नंबर के होंगे, इंटरव्यू आपका दस नंबर का होगा। तो इस तरह से क्या आपकी मेरिट लिस्ट बनेगी इन अंकों के आधार पे। सबसे पहले बात करते हैं कि Rajasthan Forest Guard का आपका Exam Pattern क्या होगा। तो Exam Pattern में आपके लिखित परीक्षा आपकी क्या होगी, बहु वस्तुनिष्ठ प्रकार का आपका पेपर होगा, यानी ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे, सौ अंक होंगे। टेस्ट की समय अवधि वो डेढ़ घंटे होगी, नब्बे मिनट आपको समय दिया जाएगा। प्रश्न पत्र वो केवल हिंदी में ही सेट किया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग के बारे में अभी क्या कोई सूचना नहीं है, तो आपको बाद में बता दी जाएगी। चलिए अब बात करते हैं Rajasthan Forest Guard का जो एवरीडे साइंस है उसका Syllabus क्या क्या होगा। तो इसमें आएगा आपका अब्रिवेशन आ जाएगा, इसमें यूनिट आ जाएगा, discoveries, invention, measuring tool, materials और scientific reason, differences, making decision related to science. अब बात करते हैं RSMSSB Forest Guard mathematics syllabus के बारे में। तो इसमें आपसे क्या क्या पूछा जाएगा? Number system, combination of whole number, relationship between numbers, fundamental arithmetical operation, percentage, ratio and proportion, profit and loss, simple interest, average, discount, partnership, time and work, time and distance, table, graph, mensuration. ये आपका मैथमेटिक्स का हो गया। अब बात करते हैं सोशल स्टडी से क्या क्या पूछा जाएगा आपसे। Nature of society, change and development, politics aspects. तो ये चीज़ें आपसे क्या इस पोर्शन से पूछी जाएगी। अब बात करते हैं जियोग्राफी क्वेश्चन कौन कौन से आएगा आपसे। तो इसमें आएगा geography of Rajasthan and India, area, map, population, water resource, minerals, district in Rajasthan, यानी आपका राजस्थान जीके का पोर्शन भी इसमें आएगा। अब बात करते हैं हिस्ट्री के बारे में। तो हिस्ट्री में आएगा राजस्थान की हिस्ट्री और इंडिया की हिस्ट्री दोनों आएगी। Historical place, places, Mountbatten, freedom movement, important date and year. चलिए बात करते हैं इसमें कल्चर एंड आर्ट Syllabus से, जो कि आपका राजस्थान का सबसे ज़्यादा पूछा जाएगा। राजस्थान का आएगा ये, कल्चर आ जाएगा, आर्ट आ जाएगा, बुक्स आ जाएंगी, पेंटिंग्स, मेजर फेस्टिवल और फेस, ये आपसे पूछा जाएगा। अब बात करते हैं करंट अफेयर के कौन कौन से टॉपिक से पूछे जा सकते हैं। Latest scientific progress development, national international awards, Indian language, books, scripts, capital, currency और स्पोर्ट एथलेटिक। या लेटेस्ट चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी तीन मंथ की, यानी तीन मंथ में जितनी भी घटनाएं होती है इंपॉर्टेंट, उनको अच्छी तरह से आपको पढ़ देना है। तो आपको दिसंबर, जनवरी और फरवरी तीन महीने की अच्छी तरह से विषय आप पढ़ने के इसको शुरू कर देना। बाकी राजस्थान का जो आपका जीके है, राजस्थान का कल्चर और राजस्थानी कला संस्कृति, उसके आपके अभी टेस्ट चल रहे हैं राजस्थान हाईकोर्ट ग्रुप डी के अंतर्गत, तो आप वहाँ से उसको लगा सकते हैं। वहाँ पे एक सौ पंद्रह पंद्रह क्लास आपकी पूरी हो चुकी है, तो आप वो टेस्ट लगा सकते हो। अब बात करते हैं RSMSSB forest guard physical eligibility test, यानी आपका पीएसटी और पीईटी होगा, वो क्या क्या होगा उसमें, तो बीस नंबर का होगा, ये मैं आपको बता चुका हूँ। सबसे पहले हाइट, हाइट है वो मेल कैंडिडेट की एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर होनी चाहिए मिनिमम, और फीमेल की डेढ़ सौ सेंटीमीटर हो सकती है। चेस्ट है वो क्या होगी, नॉर्मल आपकी चौरासी सेंटीमीटर होनी चाहिए और फुलानी है वो आपको पाँच सेंटीमीटर आपको फुलानी होगी मेल के लिए। फीमेल, फीमेल की चेस्ट इसमें क्या पूछी नहीं है इन्होंने। अब बात करते हैं रनिंग, तो आपकी पच्चीस किलोमीटर होगी, चार घंटे आपको टाइम दिया जाएगा मेल के लिए। फीमेल के लिए सोलह किलोमीटर होगी, वो चार घंटे आपको टाइम दिया जाएगा। अब आगे की जो चीज़ें हैं वो सिर्फ फॉरेस्ट गार्ड के लिए है, फॉरेस्टर के लिए नहीं बल्कि फॉरेस्ट गार्डर के लिए है। क्या क्या चीज़ें हैं, सिट अप्स पच्चीस राउंड एक मिनट में, फिर शॉर्ट पुट चार किलो का गोला फेंकना आपको साढ़े चार मीटर, फिर थ्रो, थ्रो अब क्रिकेट बॉल का होगा, इसमें पचपन मीटर तक आपको क्या थ्रो फेंकना है। स्टैंडिंग बोर्ड जंप एक पॉइंट पैंतीस मीटर होगा आपका। तो ये आपसे क्या है, इसमें फॉरेस्ट गार्डर से आपसे क्या है पूछी जाएगी सिर्फ। चलिए अब बात करते हैं आपका इंटरव्यू। तो जो उम्मीदवार लिखित परीक्षा पीटी और पीएसटी टेस्ट उत्तीर्ण करके करेंगे उन्हें साक्षात्कार में भाग लेने के लिए बुलाया जाएगा, जो अधिकतम क्या है दस अंकों का होगा, यानी आपका इंटरव्यू वो दस नंबर का होगा। और इंटरव्यू में आपसे क्या क्या पूछा जाएगा उन्हों के बारे में पूछ लिया जाएगा थोड़ा बहुत, और जो आपके लेटेस्ट करंट जीके में जो चल रहा है, यानी अभी वर्तमान में जो चल रहा है उसके बारे में आपसे पूछा जाएगा। फिर आपका क्या है, इसके बाद जब इंटरव्यू होगा फिर आपका मेडिकल टेस्ट होगा, अगर आप इंटरव्यू पास करते हो फिर क्या आपको जॉब दे दी जाएगी। जॉब लगने के बाद आपकी Salary क्या होगी, तो Salary के बारे में बात करें फॉरेस्टर की आपकी पे मैट्रिक लेवल आठ लगेगा, इसमें आठ लगेगा, इसमें लगभग आपकी तीस हज़ार के आसपास आपकी Salary होगी। फॉरेस्ट गार्ड की पे मैट्रिक चार लेवल लगेगा इसमें, तो इसमें आपकी लगभग बीस हज़ार दो सौ रुपये के आसपास आपकी Salary होगी। तो एक अच्छी Salary वाली जॉब है और एक अच्छी जॉब है। अगर आप योग्यता रखते हो तो आपको ये फॉर्म ज़रूर भरना चाहिए। तो इस वीडियो के माध्यम से हमने डिस्कस किया कि अभी राजस्थान में फॉरेस्ट गार्ड की भर्ती का नोटिफिकेशन आ चुका है। इसके बारे में हमने डिस्कस किया कि इसकी Salary क्या है, Rajasthan Forest Guard का आपका Syllabus क्या है, Selection Process क्या है, Exam Pattern क्या है, और भी बहुत सारी बातें जो आपके मन में डाउट बनी हुई थी वो बातें मैंने आपको बताई है। आशा करता हूँ मैंने आपको जानकारी दी वो आपको अच्छी लगी और समझ में आई। अगर जानकारी अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करना है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में आपको एक बेल आइकन दिख रहा है उसको आपको प्रेस करना है ताकि जब भी कोई नया वीडियो डाल जाए या फिर नई जानकारी डाल जाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आ जाए और आप जल्द से जल्द क्या वो जानकारी देख सको। तो आज की जानकारी बस इतना ही, मिलते हैं एक नई जानकारी साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।